तो hello guys, welcome back to my YouTube channel. आज मैं Viral Reels Editing का Part 6 ले आया हूं। आज मैं एक बहुत ही ज्यादा अमेजिंग tutorial लेके आ गया हूं जिसमें मैं चार इफेक्ट्स का ब्रेकडाउन करने वाला हूं। सबसे पहले smooth time remapping, second logo flip animation, third ghost bubble effect और लास्ट Earthquake Effect. इन चारों इफेक्ट्स को मिला के हम एक बहुत ही अमेजिंग final REEL बनाने वाले हैं। सॉफ्टवेयर हम यूज करने वाले हैं After Effects. तो बिना टाइम वेस्ट करे let's start the video. तो मैं सबसे पहले न्यू कंपोजिशन बना लूंगा और इसका रिजोल्यूशन रख देना 1920 बाई 1080 और मेरी क्लिप्स 60 FPS की है तो मैं 60 FPS सिलेक्ट कर लेता हूँ। फिर सबसे पहले मैं अपने म्यूजिक को ड्रैग एंड ड्रॉप कर दूंगा और यहाँ से सिंपली आपको इस एरो में क्लिक कर देना और AUDIO में चले जाना। फिर आप वेव फॉर्म को ओपन कर सकते हो। फिर आपको जितना म्यूजिक चाहिए होगा उतना सिलेक्ट कर लेना। फिर आपको जहाँ तक म्यूजिक चाहिए होगा वहाँ सिंपली अपने टाइमलाइन प्लेहेड को लाके कंट्रोल शिफ्ट डी प्रेस कर देना और अनवांटेड पार्ट को डिलीट कर देना। तो मैं स्टार्टिंग में अपना इंट्रो रखने वाला हूं और यहाँ पे बीट ड्रॉप है तो यहाँ से मैं अपनी Time Remapping स्टार्ट कर दूंगा। तो मैं सबसे पहले अपनी पहली इंट्रो वाली क्लिप ले आता हूँ। तो मेरे को अपनी क्लिप यहाँ से चाहिए, मैं same control shift D press कर दूंगा, इसको डिलीट कर देता हूँ। फिर इस क्लिप को स्लो करना है मेरे को, तो मैं सिंपली इसमें राइट क्लिक कर दूंगा और यहाँ से टाइम में चले जाऊंगा और यहाँ पे टाइम स्ट्रेच दिखेगा आपको, उसमें क्लिक कर देना। फिर यहाँ से कर देना 200, तो आपकी वीडियो 50% स्लो हो जाएगी। फिर यहाँ पे मेरा बीट ड्रॉप है तो मैं simply control shift D press कर दूंगा और एक्स्ट्रा पार्ट को डिलीट कर दूंगा। फिर यहाँ से मैं अपनी नेक्स्ट क्लिप ले आता हूँ। तो अब यहाँ से मेरी Time Remapping स्टार्ट हो जाएगी। मैं सिंपली इसमें राइट क्लिक कर दूंगा, यहाँ से टाइम में चले जाऊंगा और एनेबल Time Remapping में क्लिक कर दूंगा। आप यहाँ शॉर्टकट से भी कर सकते हो, इसकी शॉर्टकट की है कंट्रोल ऑल्ट प्लस टी। फिर आपके दो की फ्रेम्स आ जाएंगे क्लिप के स्टार्टिंग में और एक एंड में। तो आपको क्या करना है, आपको अपने लास्ट वाले की फ्रेम को जहां पे भी आपको बीट ड्रॉप है या जहां पे आपको कट करनी है अपनी क्लिप वहां पे ले आना है। जैसे मेरी AUDIO में यहाँ पे बीट ड्रॉप है तो मैं अपने लास्ट वाले की फ्रेम को यहाँ रख देता हूँ। फिर आपको फर्स्ट वाला की फ्रेम सिलेक्ट कर लेना है और यहाँ पे आपको दो टाइम दिखेंगे, ये स्टार्टिंग का है और ये एंड का है। अगर आपको ये नहीं दिखेंगे तो आप सिंपली यू प्रेस कर देना, इससे आ जाएंगे। तो आप यहाँ से सिलेक्ट कर लेना कि आपको अपनी क्लिप कहाँ से स्टार्ट करनी है। जैसे मेरे को यहाँ से स्टार्टिंग चाहिए और सिंपली एंड सिलेक्ट कर लेना कि आपको कहाँ तक एंड चाहिए। तो क्लिप की AUDIO म्यूट करने के लिए आप सिंपली वाले आइकन में क्लिक कर देना। फिर मैं आपको प्ले करके दिखा देता हूँ। तो आप देख सकते हो हमारा टाइम रिमैप ऐसा दिख रहा है। और अगर आपको लगे कि मेरा लास्ट में थोड़ा ज्यादा ही वीडियो आ गई है तो आप यहाँ से इजीली कंट्रोल कर सकते हो। तो मैं थोड़ा सा और इसको ट्रिम कर देता हूँ, कुछ इतना। फिर सिंपली लास्ट वाले की फ्रेम में आ जाना और कंट्रोल शिफ्ट डी प्रेस कर देना और अपनी वीडियो का एक्स्ट्रा पार्ट डिलीट कर देना। फिर आप दोनों की फ्रेम्स को पकड़ लेना और सिंपली एफ नाइन प्रेस कर देना या आप राइट क्लिक करके की फ्रेम असिस्टेंट में जाके इजी ईज भी कर सकते हो। तो अब हम सिंपली ग्राफ एडिटर में चले जाएंगे और यहाँ से आप देख सकते हो आपका ग्राफ अभी कुछ ऐसे दिख रहा है। अगर आपका ग्राफ थोड़ा अलग दिख रहा होगा तो आप स्पीड ग्राफ में होगे, आप सिंपली यहाँ से वैल्यू ग्राफ में आ जाना। तो Time Remapping करने के लिए दो प्लगइन आपकी बहुत ज्यादा हेल्प कर सकते हैं। पहला है ये फ्लो आप देख सकते हो यहाँ पे ये ज्यादा कुछ मुश्किल है नहीं, आपको बस अपने की फ्रेम्स को सिलेक्ट कर लेना है और यहाँ पे बहुत सारे प्रीसेट्स दे रखे हैं। आप सिंपली अप्लाई में क्लिक करोगे तो आप देख सकते हो यहाँ पे आपका वैसा ही सेम टू सेम कर्व बन चुका है। जैसे मैं आपको ये क्यूबिक में करके दिखा देता हूँ तो आप देख सकते हो आपको मैनुअली बनाने की जरूरत नहीं है, ये प्लगइन से इजीली बन सकता है। और अगर आपको बार बार अप्लाई करना नहीं है तो सिंपली यहाँ पे थ्री डॉट में क्लिक कर देना और यहाँ से चले जाना प्रीफ्रेंसेस में और यहाँ पे बिहेवियर में क्लिक करके ऑटो अप्लाई कर्व में टिक लगा देना। फिर आप ओके में क्लिक कर देना। तो अब आप जैसे अपने कर्व को सिलेक्ट करोगे आपके ये ऑटोमेटिक बन जाएंगे। इस प्लगइन के आप डेडिकेटेड वीडियो यूट्यूब में देख सकते हो। मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी थोड़ी वीडियोस की लिंक डाल दूंगा। इसमें आप अपने कर्व्स बना के भी प्रीसेट की तरह सेव कर सकते हो। तो मैं अपना ही कर्व बनाने वाला हूँ। मैं वापस F9 press कर देता हूँ और मैं कुछ इस टाइप का कर्व बनाने वाला हूँ, कुछ ऐसा। तो अभी क्या हो रहा है, जैसे हमारी वीडियो बहुत ही ज्यादा फास्ट स्टार्ट होगी और यहाँ पे धीरे धीरे मूव करेगी और फिर वापस फास्टली एंड हो जाएगी। और आप देख सकते हो यहाँ पे थोड़ा अनवांटेड पार्ट आ गया है मेरी वीडियो के लास्ट में। उसको कम करने के लिए भी आप ग्राफ एडिटर से कम कर सकते हो। आप अपने एंकर पॉइंट को सिलेक्ट करके नीचे को मूव करोगे तो आपकी वीडियो का लास्ट पार्ट डिलीट हो जाएगा। और अगर आपको अपनी वीडियो के लास्ट पार्ट में थोड़ा और वीडियो ऐड करनी है तो सिंपली इसको ऊपर मूव कर देना। तो अब मैं आपको प्ले करके दिखाऊं तो आप देख सकते हो हमारी एनिमेशन कुछ ऐसी लग रही है। अब हम अपनी सेकंड वाली वीडियो को भी इसी मोशन में डालने वाले हैं ताकि ये एक ही वीडियो लगे और ऐसा ना लगे कि हमने दूसरी वीडियो लगाई है। तो मैं अपनी next clip drag and drop कर देता हूँ टाइमलाइन में। इसमें भी मैं सेम प्रोसेस करूंगा। इसमें राइट क्लिक कर देना, यहाँ से टाइम में चले जाना और Time Remapping को इनेबल कर देना। और जहाँ पे मेरा नेक्स्ट बीट ड्रॉप है मैं सिंपली लास्ट वाला की फ्रेम वहां पे ड्रैग एंड ड्रॉप कर दूंगा और अपनी वीडियो का extra part control shift D से डिलीट कर दूंगा। फिर मैं सेम स्टार्टिंग वाले की फ्रेम में चले जाता हूँ और मेरे को अपनी वीडियो कहाँ से स्टार्ट करनी है कर लेता हूँ और एंड पॉइंट भी सिलेक्ट कर लेता हूँ। तो मेरे को अपनी वीडियो यहाँ पे एंड कर देनी है। फिर आप सिंपली F9 press कर देना और यहाँ से ग्राफ एडिटर में आ जाना। तो अगर मैं प्ले करके देखूं हमारी ये दो क्लिप मैच नहीं हो रही है तो मैं सिंपली क्या करूंगा, ये जो हमारा लास्ट वाला की फ्रेम है इसको मैं फ्रंट में ले आऊंगा और फ्रंट वाले को लास्ट में ले आऊंगा, कुछ ऐसा। तो अब हमारी वीडियो स्टार्ट होगी ऐसे। तो अब ये परफेक्टली मैच हो रही है। मैं दोनों की फ्रेम्स को सिलेक्ट करके ग्राफ एडिटर देख लेता हूँ एक बार। तो इसको वापस सही करना पड़ेगा हमें। तो मैंने कुछ ऐसा ग्राफ बना लिया है और मैं अगर आपको अब प्ले करके दिखाऊं तो आप देख सकते हो हमारी वीडियो कुछ ऐसी लग रही है। फिर आ जाना है सेकंड वाली क्लिप के की फ्रेम्स में और दोनों को सिलेक्ट करके ग्राफ एडिटर में आ जाना। हमें वाली वीडियो बहुत ही फास्ट स्टार्ट करनी पड़ेगी ताकि ये दोनों क्लिप मैच हो जाए और सिंपली इसको कुछ ऐसा कर देना। तो अब मैं आपको प्ले करके दिखाऊं तो आप देख सकते हो हमारी दोनों क्लिप कितनी अच्छी मैच हो चुकी है। तो अब मैं यही सेम प्रोसेस फॉलो करके मैं अपनी सारी क्लिप्स को लगा देता हूँ और मैं इसको फास्ट फॉरवर्ड कर देता हूँ, नहीं तो ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा लंबी हो जाएगी। तो मैंने अपनी सारी क्लिप्स को टाइम रीमैप कर लिया है। मैं आपको प्ले करके दिखा देता हूँ। ये हमारा इंट्रो है और यहाँ से टाइम रीमैप स्टार्ट हो जाएगा।
तो हमारी याली क्लिप मैच नहीं हो रही है, आप देख सकते हो जैसे ये साइड में मूव हो रही है और ये अचानक से जूम आउट होने लग गई है। तो इसको मैच कराने के लिए आप सिंपली यू प्रेस कर लेना। मैं अपनी टाइमलाइन जूम आउट कर लेता हूँ थोड़ी। तो यहाँ पे हमें बूमरैंग इफेक्ट बनाना पड़ेगा, जो आपने कार एडिट रील्स में देखा होगा, जैसे हमारा कैमरा टायर की तरफ जूम होता है और फिर अचानक से पीछे आ जाता है, वैसा इफेक्ट क्रिएट करेंगे। उसके लिए अपना ये जो लास्ट वाला की फ्रेम है उसको थोड़ा सा आगे ले आना और स्टार्टिंग वाला की फ्रेम कंट्रोल सी से कॉपी करके लास्ट में पेस्ट कर देना, कंट्रोल वी। तीनों की फ्रेम्स को सिलेक्ट करके ग्राफ एडिटर में आ जाना और यहाँ से एंकर पॉइंट को सिलेक्ट करके, ये हमारा दूसरा प्लगइन है की फ्रेम विंगमैन, तो आप अपने एंकर पॉइंट को सिलेक्ट कर देना और यहाँ से हम दोनों एंकर पॉइंट को एक साथ मूव कर सकते हैं। तो आप देख सकते हो हमने इजीली कंट्रोल कर लिया है। फिर मैं आपको अगर प्ले करके दिखाऊं तो आप देख सकते हो एक जूम इफेक्ट क्रिएट हो रहा है। मैंने सेम जूम इफेक्ट यहाँ भी क्रिएट किया था, आप देख सकते हो हमारी वीडियो पहले जूम आउट हो रही थी, फिर मैंने स्टार्टिंग वाला की फ्रेम यहाँ पेस्ट कर दिया, जिससे बहुत ही जल्दी हमारी वीडियो जूम इन हुई और फिर वापस मैंने ये वाला की फ्रेम लास्ट में पेस्ट कर दिया है, तो हमारा इफेक्ट कुछ ऐसा बन गया है। मैंने इसकी PROJECT FILE और सारी रॉ फुटेजेस डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है, तो आप वहां से जाके इजीली डाउनलोड करके सारी चीजें देख सकते हो अपने हिसाब से। और अगर आपको प्लगइन्स की लिंक चाहिए, कोई भी प्लगइन्स चाहिए, तो आप मेरे को इंस्टाग्राम में मैसेज कर सकते हो। तो यहाँ पे मैं Logo Flip Animation बनाने वाला हूँ। Logo Flip Animation बनाने के लिए सिंपली अपनी क्लिप को सिलेक्ट करके कंट्रोल डी से डुप्लीकेट कर लेना और अपनी क्लिप के स्टार्टिंग फ्रेम में आ जाना। फिर यहाँ से इलिप्स टूल ले लेना और शिफ्ट प्रेस करके एक इलिप्स बना लेना। तो इस शेप को अपने लोगो के साइज से मैच करा देना। मैं सिंपली इसको थोड़ा सा छोटा कर लेता हूँ, कुछ ऐसे। फिर इसको ट्रैक कर लेना। तो यहाँ पे ट्रैकर में आ जाना और सिंपली वाले आइकन में क्लिक कर देना। फिर आपका जहाँ पे मास्क बिगड़ा होगा वहां पे सही कर लेना। आप डबल क्लिक करोगे तो आपका बाउंडिंग बॉक्स आ जाएगा। फिर कंट्रोल राइट एरो से एक एक फ्रेम करके आप आगे जा सकते हो। तो अभी हमारे पास लोगो वाली लेयर बन चुकी है। मैं आपको वीडियो ऑफ करके दिखा देता हूँ। इसके बाद हमको क्लीन प्लेट बनानी पड़ेगी। तो क्लीन प्लेट बनाने के लिए आप सिंपली अपनी लेयर को डुप्लीकेट कर लेना कंट्रोल प्लस डी से और स्टार्टिंग की फ्रेम में आ जाना। फिर माउस व्हील से स्क्रॉल अप करके जूम कर लेना और यहाँ पे एक शेप बना लेना शिफ्ट के साथ प्रेस करके। फिर इसको लोगो के हिसाब से एडजस्ट कर लेना और सिंपली यहाँ से ट्रैक में आके ट्रैक मास्क कर लेना। फिर स्टार्टिंग की फ्रेम में आके एक बार अपनी बैकग्राउंड वाली लेयर को ऑफ कर देना ताकि आपको दिखे। सिंपली मास्क को कर देना इन्वर्ट, इससे यहाँ पे एक होल बन जाएगा। फिर आपको थोड़ा फेदर वगैरह ऐड कर देना है इसमें। मैं मास्क एक्सपेंशन को इंक्रीज कर रहा हूँ कुछ इतना और फिर फेदर ऐड कर दे रहा हूँ 8 पिक्सल्स और मैंने मास्क एक्सपेंशन किया था 15 पिक्सल्स। फिर मैं सिंपली विंडोज में जाके कंटेंट अवेयर फिल में क्लिक कर दूंगा और यहाँ से अल्फा एक्सपेंशन को कर देना 5 और फिल मेथड को कर देना एज ब्लेंड। फिर आपको सिंपली जनरेट फिल लेयर में क्लिक कर देना है। तो आप देख सकते हो हमारी क्लीन प्लेट बन चुकी है। इस फिल लेयर को भी अपने लेयर साइज जितना कर देना। मैं simply control shift D press करूंगा और एक्स्ट्रा पार्ट डिलीट कर दूंगा और फिल लेयर वाली लेयर को मैं अपने लोगो के नीचे ले आऊंगा। तो अब मैं आपको दिखाऊं तो आप देख सकते हो हमारे पास लोगो फिल लेयर बन चुकी है। मैं 35 फ्रेम पे अपना इफेक्ट खत्म करना चाहता हूं तो मैं यहाँ पे आ जाऊंगा और अपनी लोगो वाली लेयर को सिलेक्ट करके राइट क्लिक करके प्री कंपोज कर दूंगा। फिर इसमें राइट क्लिक करके टाइम में चले जाऊंगा और फ्रीज फ्रेम में क्लिक कर दूंगा और कंट्रोल शिफ्ट डी प्रेस करके एक्स्ट्रा पार्ट डिलीट कर दूंगा। फिर मैं चाहता हूँ मेरा इफेक्ट यहाँ से स्टार्ट हो तो मैं वाली लेयर का साइज आगे को इंक्रीज कर दूंगा कुछ ऐसे। और फिर इसके बाद मैं यहाँ पे क्लीन प्लेट भी डिलीट कर दूंगा। तो इन तीनों लेयर के बाद से मेरी रियल वीडियो स्टार्ट हो जा रही है। फिर आप अपनी लोगो कंपोजिशन वाली लेयर को सिलेक्ट कर लेना और यहाँ से एंकर पॉइंट मूवर टूल को सिलेक्ट करके अपने एंकर पॉइंट को मिडल में कर देना। फिर आपको इसको थ्री डी लेयर में कन्वर्ट कर देना है। तो आपको यहाँ पे क्यूब टाइप का आइकन दिख रहा होगा, इसमें सिंपली क्लिक कर देना। फिर आपको पी प्रेस करके की फ्रेम लगा देना है पोजीशन में, आर प्रेस करके रोटेशन में लगा देना है एक्स रोटेशन में, और स्केल में भी एस प्रेस करके की फ्रेम लगा देना है। फिर यू प्रेस करोगे तो आपके की फ्रेम्स आ जाएंगे। इन सारे की फ्रेम्स को कॉपी करके कंट्रोल सी से लास्ट की फ्रेम में आ जाना और कंट्रोल वी से पेस्ट कर देना। फिर अपने एक्स रोटेशन वाले की फ्रेम को सिलेक्ट करके सिंपली वैल्यू कर देना टू और स्टार्टिंग की फ्रेम में आके अपने पोजीशन को फ्रेम के नीचे कर देना। फिर मैं आपको प्ले करके दिखाऊं तो हमारा इफेक्ट कुछ ऐसा लग रहा है अभी। फिर अपनी लेयर के मिडिल में आ जाना और सिंपली इसके स्केल को इंक्रीज कर देना और इसको ऊपर मूव कर देना। फिर मैं इन दोनों की फ्रेम्स को थोड़ा आगे पे को मूव कर दूंगा। तो मैं अपनी बैकग्राउंड वाली लेयर को ऑन करके दिखा देता हूँ आपको। तो हमारा इफेक्ट कुछ ऐसा लग रहा है। फिर आप अपनी लेयर को सिलेक्ट करके यू प्रेस कर देना और सारे की फ्रेम्स को सिलेक्ट करके एफ नाइन प्रेस कर देना। इससे आपकी एनिमेशन स्मूथ हो जाएगी और आप इन सारी सेटिंग्स को अपने हिसाब से चेंज भी कर सकते हो। तो हमारा लोगो फ्लिप इफेक्ट फाइनली बन चुका है। तो अब हम सिंपली बबल इफेक्ट को बनाएंगे। उसको बनाने के लिए आप अपनी बाइक वाली लेयर का डुप्लीकेट बना लेना। फिर इस लेयर को सिलेक्ट करके राइट क्लिक करना और इसको प्री कंपोज कर देना और इसको नेम दे देना रोटो लेयर। फिर अपना रोटो ब्रश सिलेक्ट कर लेना और स्क्रीन में डबल क्लिक करोगे तो आपका रोटो ब्रश आ जाएगा। हमारा फ्रेम मिसमैच हो रहा है, मैं इसको 59.94 कर देता हूँ। सिंपली आपको कंपोजिशन में जाके कंपोजिशन सेटिंग्स में क्लिक कर देना है और यहाँ से 60 को कर देना 59.97, ओ सॉरी 59.94 था ये। तो अब हमारी ये वार्निंग हट जाएगी और ऑल्ट प्रेस करोगे तो इससे डीसिलेक्ट हो जाएगा। तो आपका सिलेक्शन बनने के बाद आप सिंपली अपने टाइमलाइन प्ले हेड को लास्ट फ्रेम में ले आना और ये अपने आप इसको ट्रैक कर लेगा। तो आप देख सकते हो हमारी वीडियो ट्रैक हो चुकी है। आपका जहां जहां पे ट्रैक बिगड़ रहा है सिंपली उसको सही कर लेना। फिर एक बार फाइनली ट्रैक हो जाने के बाद आप सिंपली फ्रीज में क्लिक कर देना, इससे आपका ट्रैक फाइनल हो जाएगा। तो ट्रैक फाइनल हो जाने के बाद आप अपनी मेन कंपोजिशन में वापस आ जाना और मैं आपको अब बैकग्राउंड वाली लेयर ऑफ करके दिखाऊं तो यहाँ पे हमारे पास बाइक का मास्क हो चुका है। फिर मैं अपनी रोटो वाली लेयर को सिलेक्ट करके कंट्रोल डी प्रेस करके डुप्लीकेट बना लूंगा और ये मिडिल वाली लेयर में सिलेक्ट करके मैं इफेक्ट डालूंगा टर्बुलेंट डिस्प्लेस। फिर मैं यहाँ पे अमाउंट, साइज और इवोल्यूशन में की फ्रेम लगा दूंगा। फिर मैं यू प्रेस करूंगा और मैं साइज को कर दूंगा टेन, अमाउंट को कर दूंगा जीरो और इवोल्यूशन को भी जीरो पे ही रहने दूंगा। तो इफेक्ट मैं दो दो या तीन सेकंड तक ही बनाने वाला हूँ, तो एक्स्ट्रा पार्ट को मैं डिलीट कर दूंगा कंट्रोल शिफ्ट डी प्रेस करके। फिर मैं अपनी वीडियो के लास्ट में आके अमाउंट को जीरो ही रहने दूंगा और की फ्रेम लगा दूंगा। साइज को मैं कर दूंगा फोर्टी और इवोल्यूशन को कर दूंगा मैं टू हंड्रेड। फिर अपनी वीडियो के मिडिल में आके मैं अमाउंट को कर दूंगा नाइन। फिर मैं आपको प्ले करके दिखाऊं तो हमारे इफेक्ट कुछ ऐसा लग रहा है। फिर इसमें मैं दो तीन इफेक्ट्स को और ऐड करूंगा। जैसे मैं चाहता हूँ कि हमारा इफेक्ट जब प्ले हो रहा है तो ये रोटेट भी हो धीरे धीरे, तो मैं सिंपली अपनी लेयर को सिलेक्ट करके ट्वेल्व सर्च कर लूंगा और इसमें की फ्रेम लगा दूंगा मैं एंगल में, और यहाँ मिडिल में आके मैं कर दूंगा टेन। फिर लास्ट में आके मैं वापस इसको जीरो कर दूंगा। तो अब मैं आपको प्ले करके दिखाऊं तो आप देख सकते हो एक हल्की सी रोटेशन हमारे बबल इफेक्ट में आ चुकी है। और इस लेयर में मैं डीप ग्लो इफेक्ट को भी ऐड कर देता हूँ, इससे हमारा बहुत ही अमेजिंग ग्लो इफेक्ट आ जाएगा। तो मैं स्टार्टिंग में एक्सपोजर को कर देता हूँ जीरो और मिडिल में आके इसके एक्सपोजर को वन कर देता हूँ, फिर वापस लास्ट में आके जीरो और इस लेयर के ब्लेंडिंग ऑप्शन को कर दूंगा मैं स्क्रीन। फिर आपको यहाँ पे डीप ग्लो में टिंट भी दिख जाता है, इसको सिलेक्ट कर आप अपने हिसाब से कोई भी कलर सिलेक्ट कर सकते हो। मैं सिंपली ये आर वन फाइव का ब्लू कलर सिलेक्ट कर रहा हूँ और इनेबल में टिक लगा देना। फिर आप देख सकते हो हमारा इफेक्ट बन चुका है। तो ये थोड़ा ज्यादा ही डार्क हो गया है, मैं इसको सिंपली थोड़ा सा लाइट कर ले कुछ ऐसे। तो आप देख सकते हो हमारा घोस्ट बबल इफेक्ट भी बन चुका है। और आप इसके ब्लेंडिंग ऑप्शंस को अपने हिसाब से भी सेट कर सकते हो। जैसे आप कलर डॉज में रखोगे तो अलग टाइप का इफेक्ट बनेगा, ऐसे आप लाइटन कर दोगे तो इसका इफेक्ट थोड़ा कम हो जाएगा। मेरे को स्क्रीन में ही सबसे बेस्ट लगा तो मैं स्क्रीन में ही रख देता हूँ। तो हम फाइनली Earthquake Effect को बना लेते हैं। उसको बनाने के लिए मैं सिंपली अपनी लेयर को कट कर लूंगा यहाँ से कंट्रोल शिफ्ट डी प्रेस करके, और इसको मैं सबसे ऊपर ले आऊंगा। फिर मैं इसको राइट क्लिक करके यहाँ से प्री कंपोज कर दूंगा और इसको नेम दे दूंगा अर्थक्वेक। तो मैं इसमें डबल क्लिक करके इसको ओपन कर लूंगा और मैं सिंपली कंट्रोल डी प्रेस करके इसकी एक कॉपी बना लूंगा। तो मैं नीचे वाली लेयर को रीनेम करके ग्राउंड रीनेम कर दूंगा और सिंपली यहाँ से ट्रैकर में जाके ट्रैक कैमरा में क्लिक कर दूंगा। फिर आपके यहाँ पे बहुत सारे पॉइंट्स बन जाएंगे, तो आप सिंपली उन पॉइंट्स को सिलेक्ट कर लेना और राइट क्लिक करके क्रिएट नल एंड कैमरा में क्लिक कर देना। फिर हमने जो कॉपी वाली लेयर बनाई थी सिंपली उसको सिलेक्ट करके रीनेम कर देना और इसको क्लीन प्लेट रीनेम कर देना। फिर आपको यहाँ पे पेन टूल सिलेक्ट कर लेना है। तो अपनी बाइक का एक रफ मास्क बना लेना और सिंपली इसको ट्रैक कर लेना। फिर आप अपने मास्क में आ जाना और यहाँ से इन्वर्ट में क्लिक कर देना। फिर बैकग्राउंड वाली लेयर को ऑफ कर देना और यहाँ से कंटेंट अवेयर फिल में आ जाना वापस। फिर यहाँ से फिल मेथड को कर देना एज ब्लेंड से ऑब्जेक्ट में और लाइटनिंग करेक्शन में क्लिक कर देना। फिर आपको सिंपली जनरेट फिल लेयर में क्लिक कर देना है। तो हमारी फिल लेयर बन चुकी है। मैंने इस बार मास्क फेदर वगैरह नहीं बढ़ाया था, आप चाहो तो बढ़ा सकते हो, मेरे को ऐसे भी ठीक ही लग रहा है। फिर मैं सिंपली कंट्रोल आई प्रेस करके अपनी ग्राउंड ब्रेकिंग वाली वीडियो को इंपोर्ट कर लूंगा। तो मैं आपको प्ले करके दिखाऊं तो ये बहुत स्लो टूट रही है, तो इसको फास्ट करने के लिए इसमें राइट क्लिक करके टाइम में चले जाना और यहाँ से टाइम स्ट्रेच को सिलेक्ट करके फोर्टी कर देना। तो अब आपको प्ले करके दिखाऊं तो आप देख सकते हो ये हमारा ग्राउंड बहुत जल्दी ब्रेक हो रहा है। फिर इसके पिक्विप आइकन को सिलेक्ट करके ट्रैक नल पे पेरेंट कर देना और इसको थ्री डी लेयर में कन्वर्ट कर देना। तो अब आप प्ले करके देखोगे तो आपकी ग्रीन स्क्रीन वाली वीडियो भी सेम ट्रैक की तरह मूवमेंट करेगी। फिर मैं सिंपली इसके पोजीशन और साइज को एडजस्ट कर लेता हूँ। फिर मैं इफेक्ट्स में जाके सिंपली की लाइट सर्च कर लूंगा और यहाँ से कलर सिलेक्ट कर लूंगा ग्रीन। फिर आप प्ले करके देखोगे तो आप देख सकते हो हमारा ग्राउंड ब्रेक हो रहा है। मैं इसके साइज को थोड़ा सा और इंक्रीज कर लेता हूँ कुछ ऐसे। फिर आप अपनी वापस मेन कंपोजिशन में चले जाना और यहाँ से आप रोटो लेयर जो होगी ये सिंपली इसको डुप्लीकेट कर लेना और इसको अपनी कंपोजिशन के ऊपर रख लेना और इसको अपनी लेयर के साइज के हिसाब से तय कर लेना। फिर आप सिंपली अर्थक्वेक वाली लेयर को डुप्लीकेट कर लेना और अपनी रोटो वाली लेयर के ऊपर ले आना और सिंपली पेन टूल से एक रफ मास्क बना लेना कुछ ऐसा। फिर आप अपनी सिंपली बाइक को सिलेक्ट करके पी प्रेस करना, पोजीशन और आर प्रेस करके रोटेशन में की फ्रेम लगा देना। फिर थोड़ा आगे जाके सिंपली अपनी बाइक नीचे कर देना कुछ ऐसे। सेम रोटेशन में आ जाना आर प्रेस करके और आप मिडिल की फ्रेम में आके आप सिंपली इसको थोड़ा सा रोटेट कर देना अंदर की तरफ को, ताकि ऐसा लगे कि ये बाइक गिर रही थी कुछ ऐसा। फिर आप सारे की फ्रेम्स को सिलेक्ट करके F9 प्रेस कर देना, इससे हमारी एनिमेशन स्मूथ हो जाएगी। तो आप देख सकते हो हमारा Earthquake Effect बन चुका है। हमने ये मास्क वाली लेयर इसलिए बनाई थी ताकि हमारी बाइक नीचे गिरते हुए दिखे। मैं आपको इसको ऑफ करके दिखा देता हूँ। अगर वो लेयर नहीं होती तो ये बाइक हमें पूरी दिख रही है और जैसे ही हम मास्क वाली लेयर को ऑन करेंगे तो आप देख सकते हो हमारी बाइक सीधे नीचे जा रही है लग रहा है। तो हमारे सारे इफेक्ट फाइनली बन चुके हैं। अब हमको बस साउंड इफेक्ट्स ऐड करने हैं, वो मैं आपको करके नहीं दिखाऊंगा क्योंकि ये वीडियो ऑलरेडी बहुत बड़ी हो चुकी है। मैंने साउंड इफेक्ट्स की लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, आप वहां से डाउनलोड करके खाली जहाँ पे जो इफेक्ट स्टार्ट हो रहा है वहां पे लगा देना। और मैंने आज की सारी वीडियो फाइल्स भी दे रखी है और आफ्टर इफेक्ट की फाइल भी दे दी है, आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगी, आप वहां से डाउनलोड करके इजीली देख सकते हो। तो मैं आपको फाइनल रीप्ले करके दिखा देता हूँ। तो इस वीडियो के लिए इतना ही। I hope you liked it. और अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो मेरी वीडियो लाइक कर देना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना Visuals By Lalit को। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए ओके बाय।